Alwar के बानसूर में एंटी करप्शन ब्यूरो ने बड़ी कार्रवाई की है। बानसूर एसएचओ के लिए घूस लेते हुए Head Constable सुरेश कुमार को ट्रैप किया गया है। ACB की टीम ने सुरेश कुमार को 1,40,000 की घूस लेते रंगे हाथों दबोचा है। एक मुकदमे में एफआर लगाने की एवज में घूस की डिमांड की जा रही थी। ACB के एएसपी विजय सिंह मीणा ने इस कार्रवाई को अंजाम दिया है। उन्होंने बताया कि परिवादी मुकेश देवी ने 1 अगस्त को ACB को शिकायत दी थी कि मेरे पति सतीश कुमार को 17 जुलाई को घर से उठाकर बानसूर थाने के एसएचओ रविंद्र कविया और Head Constable सुरेश कुमार ने अवैध रूप से बैठा रखा है, जिसको लेकर Head Constable सुरेश कुमार ने एसएचओ रविंद्र कविया के नाम से सतीश कुमार को छोड़ने की एवज में 2 लाख रुपए रिश्वत की डिमांड की है। अभी 1.5 लाख रुपए में सतीश कुमार को छोड़ने के लिए सौदा तय किया गया, जिसकी शिकायत एंटी करप्शन ब्यूरो को की गई। एंटी करप्शन ब्यूरो ने शिकायत का सत्यापन करवाया, जिसके बाद ट्रैप की कार्रवाई को अंजाम दिया गया। वहीं जिला पुलिस अधीक्षक ने अवैध रूप से थाने में बैठाने को लेकर एसएचओ रविंद्र कविया और रेडर देवी सिंह को सस्पेंड कर दिया है।
परिवादिया मुकेश देवी जो हरसोली की रहने वाली है, उसने कल दिनांक 1 अगस्त को हमें शिकायत दी कि मेरे पति को अवैध हिरासत में बानसूर थाने के अंदर एसएचओ और उसके ही अधीनस्थ हेड कांस्टेबल ने दिनांक 16 जुलाई से अवैध रूप से बैठा रखा है और उसको छोड़ने की एवज में 2 लाख रुपए की डिमांड कर रहे हैं।
नीचे रखो।
ये शिकायत प्राप्त होने पर हमने शिकायत का सत्यापन करवाया। सत्यापन में शिकायत सही पाई गई और सत्यापन में जो रिश्वत राशि की जो demand Suresh Kumar head constable के द्वारा की गई थी एसएचओ के लिए, वो 1.5 लाख रुपए की डिमांड फाइनल की कि आप 1.5 लाख रुपए लिया ना, आपके पति को छोड़ दिया जाएगा। सत्यापन सही पाए जाने पर आज हमने महेंद्र कुमार डीवाईएसपी के नेतृत्व में ट्रैप का आयोजन किया गया। ट्रैप कार्रवाई के दौरान सुरेश कुमार Head Constable ने चूंकि परिवादिया के पास 1,40,000 रुपये की ही व्यवस्था हो पाई थी, अपने पति को अवैध हिरासत से छुड़ाने की एवज में उसने सुरेश कुमार Head Constable को दिए। जैसे ही उसने आरोपी हेड कांस्टेबल को रिश्वत राशि दी, हमारी ट्रैप टीम ने इशारा पाते।